तो सिद्धार्थ मालोत्रा की मोस्ट आवेटेड मूवी योध्धा तो उसका टीजर फाइनली आचुका है मैं आपको उता दो कि मूवी बहुत टाइम से पॉस्पॉन होते जा रही है और करीबन दो साल से ओपर इन मूवी बन रही है तो एक बार देख लेते इसका पैलेट टीजर तैन उसका रेवीव करते हैं लेकिन उससे पहले चैनल सब्सक्राइब किसाला इंग्जिस्तान में जब तक समीना है लोग शुक्तिय बनते रहेंगे तो स्टार्ट करते है टीजर किसी पेटी बार में तो स्टार्ट करते हैं क्योंकि आंगे तो पानाने की समाव नहीं कि पालेट नस अगर जरुजरो स्कॉप की है इस अनौपिस्ताव आई जेकना आप और कमांडो कोने क्योंकि अप्राट क्योंकि पालेट क्योंकि आप्राट कि आंगे कि एकनाव तो तो शेर्शा जैसी बढ़िया मूवी बढ़िया ब्लॉबश्र मूवी बनाने वाली टीम करंज ओर सिधार्थ मलत्रा कियार एडवानी तो उन सब की ही मूवी आने वाली है यौता तो जैसे कि मैं आपको बताया कि मूवी करीबन दो साल से बन रही है और यह पिछली साल रिलीज होने वाली थी वह भी मिड में लेकिन अब देखो अभी रिल इस प्रेशन से जाती है तो मूवी के जो स्टोरी है वह पता चल रहा है कि है प्लेइन है जैक के ऊपर है अगर आप प्लेइन है जैक के देखे तो जो सफ़े बैस्ट मूवी याद आता था वह है निर्जा जिसने सौनम कपूर ने अक्ट किया था एंड कितनी मूवी चली भी थी लोगों को पसंद आया था नेशन अबर तक भी उस मूवी को मिला था तो और तो हला की रियल इस्टोरी के उपर था इन सटोरी क apparent सुन्हें क७ले क्या अप्रसथे लेकि तो अब रहें Paus अब है अन्सेर्न हो निदुन काम काम हुआ नहीं था या सब गया है किसले इक पर वर अखर एक्टोर्थे है're लगता है अलाकि सितार रोतर आफ दे रहेंगे प्रोमिसिंग लगते हैं एक्षेन करते हुए फैनों की परस्नालिटी है कि वो एक सॉल्जर का करेक्टर प्ले करें बट सच बलू तो ऐस पर मही एक्पेक्टेशन मुझे उतना खास नहीं लगा टीजर मेबी ट्रेलर में हवो हो हाई रखते हैं आपने की ट्रेलर में हो मुझे देखने को मुझे पात करें बनी घ्रतिंगर अ आपरेक्टल करें तो कास्टिंग में है सागर पुष्टर तो कैसी डिर्क्टर होने करी होगी मूवी अलागी टीजर से प्रॉमिसिंग लगती है और करन जोहर इसको सुपर्वाइस कर रहे हैं तो डेफनेटली कुछ तो ध्यान दिया हो का मूब हो यह है बाट लेट सी बेट फॉर ट्रेलर और मूव रिलीज होगी 15 मार्स को ज्यादा टाइम नहीं है जल रहा है एक महीनी से भी कम इसमें टाइम बचाए तो आधिंग प्रमोशन एंड गाने स्टार्ट हो जाएंग इस टीजर के आने के बाद सो ओवरॉल टीजर मेरी एक्टेशन क जो बढ़ से लेगा झांक।